पिछली कक्षा में हमने हिंदी में नया पढ़ पढ़ना आरम करा था लाल बहादूर शास्त्री इस पार्ट में ने आपको भी बताया था कि लाल बहादूर का जन्म कहां हुआ था वे रादेश के दुसरे प्रधान मंत्री थे उनका विभा किस से हुआ था उनकी इच्छे सं उन्ताने थी उसके बाद वे गानी जी के संपर्क में आये उन्होंने उनके साथ मिलकर कई आंदोलन किये अब इस पार्ट में हम आगे पढ़ते हैं स्वतंतरता संग्राम के जिन आंदोलनों में उनकी महत्पण भूमिका रही उनमें 1921 का असयोग आंदोलन 1930 का दांडी मार तथा 1942 का भारत छोड़ो आंदोलन उलेखनी है लाल बादु शास्ती जी ने बहुत सारे आंदोलन में भाग लिया था जिन में से ये तिन आंदोलन बहुती महत्पूर्ण है दूसरे विश्वय युद्ध में इंग्लेंड को बुरी तरह से उल जिता देख नेता जी सुब या मरो का आदेश दिया भाग सुबास्चंद बोस ने हिंद फोज को मतलब जो हमारी भारती सेना थी उनको दिल्ली चलो का नारा दिया गांदी जी ने अंग्रेजों को बोला कि अंग्रेज भारत छोड़ो तथा भारतियों को कहा कि करो या मरो इस तरीके से नारा दिय नो 9 अगस्त 1942 के दिन शास्त्री जी ने इलाबात पहुचकर महत्मा गान्दी जी के इस आंदोलन में अपनी महत्पुन वो सक्री भूमी का निभाई 9 अगस्त 1942 को गान्दी जी के साथ वे इलाबात पहुचे और महत्मा उन्हों ने अपनी महत्पुन भूमी का निभाई मतलब उस आंदोलन में बहुत ही महत्पुन कारी किये उक्तिक रांती ने सिग्री दवानल का रुप अक्तियार कर लिया इस आंदोलन ने पूरे देश में एक नई चेतना जागरत की इस आंदोलन के दोरान शास्ती जी 11 दिनों तक भूमिकत रहे आखिरकार 19 अगस्त 1942 को गिरफतार कर लिया गये आंदोलन के दोरान उन्होंने कई दिनों तक धन्ना दिया उसके बाद उन्हें गिरफतार कर लिया गया उनके राजनीतिक मार्क दर्शकों में पुर्शोतम दास टंडन पंडित गोविंद वल्लब पंत तथा पंडित जवालाल नहरू थे राजनीतिक मार्क दर्शकों में मतला उनका मार्क दर्शक मतला उन्हें रास्ता दिखाने वाले में प्रमुक लोगते पुर्शोतम दास पंडित गोविंद वल्लब और पंडित जवालाल नहरू सबसे पहले 1939 में इलहाबाद आने के बाद उन्होंने टंडन जी के साथ भारत सेवक संग की इलहाबाद इकाई के सच्चीव के रुपे काम करना शुरू कर दिया सबसे पहले जब इलहाबाद आये तो उन्होंने सबसे पहले पुर्शोतम 10 टंडन के साथ कारी किया पंडित जवालाल नहरू से शास्ती जी की निकटिता इलहाबाद में रहते हुए हुई मतलब जब वे इलाबाद पहुचे और टंडन जी के साथ कारी करने लगे तब उन वे पंडित जवालाल नहरू से मिले और इसी बीच में उनकी निकटिता मतलब उनकी मित्रिता हुई और वे साथ साथ कारी करने लगे पंडित जवालाल नहरू से साथ जी की निकटता इलाबाद में रहते हुए हुई इसके बाद तो साथ जी का कद निरंतर बढ़ता ही गया उसके बाद वे सफलता की शेडियां चड़ने लगे वह एक के बाद सफलता की सेडियां चड़ते रहे गए और नहरु जी के मंत्री मंडल में ग्रह मंत्री के प्रमुक पति तक आ पहुँचे पंडित नहरू के निधन के बाद भारत के दूसरे प्रधन मंत्री बनने का गोरोवी शास्त्री जी ने प्राप्त किया 1947 में शास्त्री जी उत्तरपिदेश के ग्रह और परिवहन मंत्री बने 1947 में लालबादूर शास्त्री जी को ग्रह मंत्री और परिवहन मंत्री के पत्पर नियुक्ति किया गया इसी पत्पर कारी करते समय शास्ते जी की प्रतिभा पहचान का 1952 के पहले आम चुनाओं में कांग्रेस पार्टी के चुनाओं अभियान को संगठित कने की जिम्मेदारी पंडित नहरू ने उन्हें सोब दी थी लाल भादू शास्ते जी जितनी इमानदारी से और लगन से कारी करते थे उनकी लगन और इमानदारी को देखते हुए पंडित जवालाल नहरू ने उन्हें कांग्रेस की चुनाओं की जिम्मेदारी सोब दी चुनाव में कॉंग्रेस भारी बहुमत से विजय हुई जो जिम्मेदारी लाल भादु शास्त्री जी को सोपी गई थी उसमें वे सफल हुए और कॉंग्रेस पार्टी भारी बहुमत से विजय हुई जिसका श्रे सास्त्री जी की संगठन कुशलता को भी मिला इसका ही पूरी श्रे, मतलब जो सफलता प्राप्त ही उसका पूरा श्रे शास्त्री जी को दिया गया 1952 में ही शास्त्री जी राजी सभा के लिए चुने गये उन्हें परिवहन वो रेल मंत्री का कारिभा सोपा गया चार वर्ष बाद 1956 में अडिया लूर रेल दुरघटना हो गय थी मंत्री बनने के बाद चार साल बाद एक जिला अडिया लूर में एक रेल दुरघटना हुई जिसमें सो लोगों की मृत्ती हुई इस तरास्ति में लगभग देर सो लोग मारे गये थे इस तरास्ति में मतलब इस दुरघटना में देर सो मतलब एक सो पचास लोगों का मृत्ती हुई ऐसा अनुमान माना गया था इस घटना की नेतिक जिम्मेदार लेते हुए शास्तर जी ने रेल मंत्री के पद्र से त्याक पत्र दे दिया उन्होंने इस घटना के लिए खुद को जिम्मेदार माना और अपने पद्र से इस्तिफा दे दिया उनकी इस नेड़ने का राष्टी व्यापी स्वागत किया गया अपने सद्गुणोंवा जन प्रिय होने के कारण 1957 के द्वित्ति आम चुनाओं में वह विजय हुए इसके बाद उन्हें फिर चुनाओं में खड़ा किया गया जिसमें वह उच्च सफलता प्राप्त की शास्त्री जी को पुनहा केंडरी मंत्री मंडल में परिवहन वह संचार मंत्री के रूप में शामिल कर लिया गया उन्हें वापिस से रेल मंत्री और संचार मंत्री के पत्वर न्यूक्ति किया गया 1958 में वह वानिच जी तथा उद्योग मंत्री बनाए गये उसके बाद वे वानित जी और द्योग मंत्री के पद पर स्थापित किये गये या उन्हें वो पद दिया गया पंडित गोविंद वल्लब पंध के निधन के बाद 1961 में वह ग्रह मंत्री बनाये गये 1961 में उन्हें ग्रह मंत्री पद पर नियुक्ति किया गया यहां उनके जीवन में एक बड़े राजनीतिक मोड के रूप में सामने आया, यह उनके राजनीतिक जीवन में सबसे बड़ी उपलब्धी थी सन 1963 में कामराज योजना के अंतरगत पत छोड़का संस्था का कारी करने का प्रश्णा आया, तो सास्त्री जी ने आगे बड़का बेही चक ग्रह मंत्री का पत्र त्याग दिया, जब संस्था के लोगों को उस कारी को करने के अश्रक्ता थी, तब उन्होंने सभी से पूछा पंडित जवाल लाल नहरू जब अस्वस्त रहने लगे तो उन्हें शास्त्री जी की बहुत आश्रक्ता महसूस हुई, जब पंडित जवाल लाल नहरू स्वस्त नहीं थे, मतलब बीमार हुए या किसी कारण से वे कमजोर हुए, तब उन्हें महसूस हुआ कि अब मेरे बहादु शास्त्री को आ जाना चाहिए जनवरी 1964 में वह पुना अव विभागी मंत्री के रूप में सरकार में सामिलू कर लिए गए तत्पशाद पंडित नहरू के निधन के बाद 9 जुन 1964 को सास्त्री जी भारत के दुसरे प्रधान मंत्री बन गए सन 1965 के भारत पाक यूद में उनके कुशल नेतरत्व में देश के विजे हासिल की 1965 में हिंदुस्तान और पाकिस्तान के यूद में हिंदुस्तान ने विजे हासिल करी स्वास्त्री जी को प्रधान मंत्रित्व के 18 महा की अलपावधी में अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ा किन्तु वह तनिक भी विचलित नहीं हुए बल्कि अपने शांत स्वभाव अनुपम सुझभूच से उनका समाधान ढूणने में कामियाब होते रहे राजनिती में प्रधान मंत्री बनने के बाद 18 महेने में उन्हें काफे परिशानियों का सामना करना पड़ा परंतु अपने सांत स्वभाव के कारण उन्होंने उन सभी परिशानियों का समाधान ढूंड लिया उन्हें कठिन समस्याओं को समाधान करने किसी विवात का हल खोजने तथा प्रतिरोधी दलों में समझोता करने के अद्भूत प्रतिभाव शमता विद्यमान थी उन्हें ऐसी कह सकते हैं कि विद्या थी या ऐसी प्रतिभाव थी कि वे सभी परिशानियों का समाधान बहुती शांत मन से ढूंड लेते थे वे किसी भी विरोधी दल को बहुती प्यार से समझा लेते थे देश में खाद्यान संकट उत्पन होने पर उन्होंने देश का आवाहन किया साख सबजी ज्यादा खाओ सब्ता में एक शाम उपवास करो हमें जीना है तो इजट से जीएंगे वरना भूके मर जाएंगे जब रास्ट में मतलब देश में एक बार समस्या आई खाने पीने की तब उन्होंने बड़े ही विनम रभाव से पूरे देश को कहा कि हमें साख सब्जियों का ज्यादा उप्योग करना चाहिए सब्धा में एक शाम उपवास करना चाहिए हमें किसी के भी आगे हाथ नहीं फैलाना है हम भूके मर सकते हैं परन्तु किसी के आँँ सामने जुक नहीं सकते शास्ति जी ने अपने अंतिम समय तक शान्ती की स्थापना के लिए प्रयतन सिल रहे जीवन के अंतिम दोर में भी वे राष्ट के शान्ती के लिए कारी करते रहे 1965 में भारत पाक युद्ध विराम के बाद उन्होंने कहा था हमने पूरी ताकत से लड़ाई लड़ी अब हमें शान्ती के लिए पूरी ताकत लगानी होगी उन्होंने हिंदुस्तान और पाकिस्तान की युद्ध में कहा कि हमने इस लड़ाई को जीतने में अपनी पूरी ताकत लगा दी है अब हमें हमारे देश में शांती बनाये रखने के लिए भी पूरी ताकत से कारी करना पड़ेगा शांती की स्थापना के लिए ही उन्होंने 10 जन्वरी 1906 को ताशकंद में पाकिस्तानी रास्टपती अयुखा के साथ ताशकंद समझोते पर हस्ताक्षर किये उन्होंने राष्ट में सांथी बनाये रखने के लिए 10 जनवरी 1986 में पाकिस्थानी राष्ट पती अयुख खा के साथ ताशकन समझोते पर हस्ताक्षर किये भारत का धुर्भाग्य था कि ताशकन समझोते के बाद देश इस महान पूरुष्ट के नेतरत्व से हमेशा हमेशा के लिए वंचित हो गया जैसे ही उन्होंने सिगनेचर यानि हस्ताक्षर किये उसके अगले दिन ही उनकी मृत्ती हो गई 11 जन्वरी 1966 को शास्त्री जी का देहांत हो गया याने 10 जन्वरी को उन्होंने हस्ताक्षर किये और 11 जन्वरी को उनकी मृत्ती हो गई मारणो प्रांत सन 1966 में उन्हें भारत के सर्वोच अलंकरन भारत रत्न से विभूशित किया गया मृत्यू के बार 1956 में उन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया रस्ट के विजेई प्रधान मंतरी होने के नाती उनकी समाधी का नाम भी विजेई घठ रखा गया था विजेई प्रधान मंत्री मतलव उन्होंने जब जब जो जो कारी करा उसमें हमेशा सफलता प्राप्त करी इसलिए उनकी समाधी का नाम विजेगार रखा गया उदार वेक्तित्व के धनी शास्त्री जी भारत माता के सच्चे सपूत के रुप में हमेशा याद की जाते रहेंगे ऐसे महान पुर्शों को हमारा देश हमेशा याद करता रहेगा धन्यवाद